तो कैसे हैं आप सभी लोग? एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with Yogesh में। आज की वीडियो में मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा कि आखिर ये vpdo वीडियो का जो एग्ज़ाम है, री एग्ज़ाम जो होना जा, होने जा रहा है 9 जुलाई को, इसको क्रैक कैसे किया जा सकता है, यानी इस एग्ज़ाम को कैसे आप क्वालिफाई कर सकते हैं, कैसे आप इसमें पार पा सकते हैं। क्योंकि देखो, मैं आपसे पहले से कहता आया हूँ, मेहनत आपकी रहेगी, मार्गदर्शन मेरा रहेगा, ठीक है। इसमें बच्चों दो तीन चीज़ें काउंट होती हैं। देखिए, अब कई बच्चों को लग रहा होगा कि sir R O R O का क्यों नहीं करा रहे हैं अभी इस टाइम पे। देखो, आर ओ आर ओ का विज्ञापन जारी नहीं हुआ है, ठीक है, और एग्जाम की जो डेट दी है वो 18 जून दी है। किसने? आयोग ने, प्रीलिम्स की, ठीक है। उसमें उत्तराखंड पढ़ने की जरूरत नहीं है, इतना मैंने आपको पढ़ा रखा है। प्लेलिस्ट में सारा उत्तराखंड मिलेगा आपको, जिला series, individual topic series, Uttarakhand का इतिहास, ठीक है, और इवन उत्तराखंड के सरकारी आंकड़े। हाँ, उत्तराखंड इकोनॉमी सर्वे वगैरह जो नया आएगा इस बार, वो अपडेट जो आएगा वो मैं आपको कराऊंगा, ठीक है। करंट अफेयर मैं कराता ही हूँ, national current affair, international current affair मैं कराऊंगा। दूसरा, जीएस वाले के लिए मैंने दृष्टि आईएएस की क्विक बुक बताई है, वो आपको स्वतः पढ़नी है। साथ ही साथ मेरी क्लासेज जैसे संडे सैटरडे इन दिनों में आपके लिए आएंगी आएंगे, ठीक है। हाँ, जिस दिन आर ओ आर ओ का विज्ञापन जारी हो जाएगा उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, भले मुझे दो क्लासेस पढ़ाने पड़े या मुझे कैसे भी समय निकालना पड़े, मैं कोशिश करूंगा कि आपके लिए फिर मेन मेन चीज़ें करा दूंगा, क्योंकि प्रीलिम्स का तो बहुत बड़ा लोड नहीं है, मेन चीज़ तो मैं कराऊंगा ही कराऊंगा। प्रीलिम्स तो क्योंकि वही चीज़ें हैं जो आप पढ़ते आए हैं, बस सिर्फ इसमें 30 नंबर का जो अभी पुराना पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग जो रीजनिंग और मैथमेटिक्स का पोर्शन है उसके लिए मैं वर्क करूंगा। उसके लिए सैटरडे संडे के आसपास आपको टाइम दिया जाएगा। बाकी डीप क्लासेज जो हैं वो आपकी छुट्टी छुट्टी पे, जैसे फ्राइडे को, सैटरडे को, संडे को, इस तरीके से 3-4 क्लासेज वो। लेकिन साथ ही साथ जो हमारे पास लगभग लगभग 80 से 90 डेज बचे हैं, यानी लगभग 90 डेज मान के चलो, ठीक है, 90 से कम है vpdo के लिए जो स्नातक स्तरीय परीक्षा है, जो री एग्जाम की डेट दी है, इतना जो हमारे पास टाइम है, इसको हम आखिर कैसे क्रैक करें। मेन चीज, सबसे बड़ी चीज ये आती है, देखना इसमें क्या करना है ना, सबसे पहली चीज है, सबसे महत्वपूर्ण चीज है आपका रिवीजन। क्योंकि आप सडनली यूकेपीएससी के एग्जाम पे गए, फिर आप पुनः वहीं आ रहे हैं, आपको नया नहीं पढ़ना है। और इसमें जो एक शिक्षक होने के नाते, गुरु होने के नाते मेरा क्या रोल है, मैं आपके लिए क्या करूंगा, इसके लिए कोई क्रैश कोर्स, कोई कुछ नहीं, इसके लिए चलेगा बच्चों रिवीजन क्लासेस, यानी रिवीजन की क्लासेस चलेंगी। और इसी में मैं आपको कहीं ना कहीं न्यू फैक्ट भी जोड़ दूंगा। यानी आप मान के चलिए ये, ये क्लासेस फ्री ऑफ कॉस्ट रहती हैं। हाँ, ये आज से नहीं, आप मुझ पर संदेह मत करना, ये पिछले ढाई से तीसरा साल लग गया है, आपके यूट्यूब पे कोई चार्ज नहीं लगेगा आपको, ना कभी फ्यूचर में लगेगा, ना कभी लगा था, ये आपकी फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस रहेंगी, ठीक है। तो vpdo के लिए कहीं ना कहीं रिविजन क्लासेस का एक बैच बनाया जाएगा, जिसमें क्योंकि वो मेरे लिए भी आसान होगा, आपके लिए भी आसान होगा। रिविजन का ये मतलब नहीं कि आप सिर्फ घिसे पिटे रिविजन के फैक्ट ही पढ़ो, रिवीजन कहीं ना कहीं क्रैश कोर्स के इर्द गिर्द होगा। और वो इसलिए होगा क्योंकि vpdo vdo exam जब से हुआ तब से बहुत से छात्रों का टच छूट गया, चाहे वो अपनी मेहनत से जो चयनित हुए थे उन छात्रों की बात करो या उन छात्रों की बात करो जो vpdo vdo जिसका लास्ट एग्जाम था या जिसको आगे उम्मीद नहीं थी उसने फिर छोड़ दिया। कहीं ना कहीं दो ढाई तीन महीने का एक टाइम मिला है। तो मैं आप सभी छात्रों से ये कहूँगा जो रिविजन क्लासेस मैं कराऊंगा, यानी डेली वीडियो आती है, आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब किया होगा, बेल आइकन दबाया होगा, जो नए बच्चे आए हैं उनसे मैं कहूँगा सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए, क्योंकि उससे क्या होगा, जैसे आपको क्लास आएगी पता चल जाएगा। टाइमिंग वैसे तो रहती है लगभग साढ़े दस ग्यारह बजे के समथिंग पर डे, ठीक है। तो ये जो रिवीजन क्लासेज होंगी ये आपके लिए कहीं ना कहीं रामबाण सिद्ध होंगी, क्योंकि मैं इसमें अनावश्यक फैक्ट नहीं डालूंगा, यानी मैं कोशिश करूंगा कि सिर्फ और सिर्फ एक ऐसी चीज मैं इसमें मतलब इंक्लूड कर सकूं जो आपके कहीं ना कहीं एग्जाम के इर्द गिर्द हो। अब आप इसमें बेसिक की उम्मीद मत करना मुझसे, यानी बहुत बेस क्वेश्चन कराएंगे। बेसिक का क्या मतलब, क्या आपको लगता है कि सर आपको ये लिखाएंगे कुमाऊं केसरी किसको कहा जाता है? क्या आपको लगता है कि सर इसमें ये लिखाएंगे इंद्रमणि बड़ोनी जी को उत्तराखंड का गांधी कहा जाता है, या चिपको आंदोलन कब शुरू हुआ था? मैं आपको कराऊंगा ऐसे पोर्शन, ऐसे फैक्ट इसमें मैं आपको दूंगा, क्योंकि फैक्ट बेस होगी। हाँ, ध्यान रखना, इसमें सिर्फ और सिर्फ जो रिवीजन क्लासेज होंगी वो फैक्ट बेस होंगी, और जितनी भी होंगी लगभग इसमें 70 से 80 क्लासेस कवर करने का मेरा टारगेट रहेगा। और जो फैक्ट रहेंगे वो vpdo vdo के सिलेबस पे आधारित रहेंगे, ठीक है। यानी ये जो फैक्ट होंगे, ये नहीं कि ना सर ना पैर ना पांव कुछ भी नहीं, फैक्ट होंगे सिलेबस के। किसके रहेंगे? सिलेबस के। अब फैक्ट जो सिलेबस आपका दिया हुआ है, जैसा आपका सिलेबस दिया उसके टॉपिक के फैक्ट रहेंगे। अब टॉपिक के फैक्ट में अगर आपके आयोग में जो नई टीम बनी है, मतलब जो नए लोग बैठे हैं वहां, उन्होंने सिलेबस के आधार पर टॉपिक बनाया, तो उसमें क्या हो जाएगा, आपको कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से बहुत बड़ा फायदा हो जाएगा। आपको क्या मिलेगा, फैक्ट मिलने को, पढ़ने को मिलेंगे। साथ ही साथ डेली मैं आपको कह दूंगा कि आप ये वाला टॉपिक तैयार रखना, यानी आप जैसे ही मैं क्लास में आऊंगा आपको बता दूंगा कि आज आपको ये वाला टॉपिक, इस पोर्शन को अच्छे से तैयार करना है। और अगर आप देखोगे इस 70, 80 या 90 डेज जो आपके पास बचे हुए हैं वो बहुत, क्योंकि लंबे दिन होंगे, बहुत लेंदी समय है। आप मान के चलो जो ठंडियों के 5 महीने होते हैं, गर्मियों के 3 महीने, वो बराबर ही लगता है समय, क्योंकि आपको पर्याप्त समय मिल जाता है। सुबह साढ़े चार पाँच बजे उजाला हो जाता है, रात को 8 बजे अंधेरा होता है शाम को। अब सोचो इतना समय है। अब ठंडियों में तो होता है क्या है ना, सात साढ़े सात, सात सवा सात साढ़े सात में तो ढंग से उजाला होता है, ठंडी अलग लगती है। इवनिंग में पाँच साढ़े पाँच बजे अंधेरा हो जाता है, नौ साढ़े नौ बजे आदमी मतलब किस लोक में सो जाता है कोई पता नहीं चलता है। ठंडियों के दिन होते हैं, फिर आलस भी आता है। गर्मी में क्या होता है, एक तो नींद नहीं आती है, लंबा समय लगता है, लंबा दिन लगता है, छोटी रातें होती है, लंबे दिन होते हैं। तो उस लंबे दिन का आप यूटिलाइज करोगे ना, अगर आप 90 डेज पढ़ लोगे इस दौरान तो आपके लिए बहुत है, मोर देन इनफ है मान के चलिए, ठीक है। तो आपको मैं बता रहा हूं कि जो ये रिवीजन क्लासेज होंगी, इस फोल्डर का नाम ही होगा स्नातक स्तरीय अर्थात वैसे देखो यूके ट्रिपल एस का सिलेबस तो सेम है, तो मैं जो फोल्डर का नाम रखूंगा कहीं ना कहीं vpdo video revision classes according to syllabus, ठीक है, ये है रिवीजन क्लासेस फैक्ट, ब्रैकेट में फैक्ट, ठीक है, फैक्ट रहेंगे अकॉर्डिंग टू सिलेबस। इस तरीके से अगर हम 90 डेज देखेंगे या 89, 85 डेज जितना भी हमारे पास टाइम होगा इसको हम देखेंगे तो एक बहुत अच्छे लेवल की आपकी तैयारी हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि आपका बेस तो ऑलरेडी बना है, कई चीजें तो आपको पता है, आपको देखने की जरूरत क्या है बताओ। आप इतने समय से पढ़ रहे हो, आपको ये बेसिक जो क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य विधेयक कब पारित हुआ, यहाँ कब पारित हुआ, ये कब आई, ये तो आपको ऑलरेडी चीजें पता है। ऐसी जीएस की भी जो बेसिक चीजें होंगी आपको पता होंगी। मैं सिर्फ उतना आपको आ, मतलब क्लासेस में दूंगा जितना मुझे लगता है कि हाँ इन बच्चों के लिए इतनी टॉपिक चीज को, इस चीज को कवर करना चाहिए, ये इनके काम आ जाएगा। तो ये इससे ना आपको बहुत हेल्प मिल जाएगी। और ध्यान रखना इसका कोई चार्ज नहीं है बच्चों, ठीक है, ये आपकी इच्छा पे डिपेंड है, आपकी आ, मतलब ये कोई बाध्यकारी नहीं है कि आप इन क्लासेस को देखो ही देखो। क्योंकि देखो मैं यहाँ पे एक पब्लिक फेस हूँ, पब्लिक फेस का मतलब एक सोशल मीडिया है, कहीं ना कहीं यूट्यूब एक ओपन प्लेटफॉर्म है। आप वीडियो मेरे को अपलोड करनी है ना, मैं आपके घर पे आके आपके डेटा मांग के, वाईफाई मांग के अपलोड करूंगा, ना मैं आपको जबरदस्ती इन क्लासेस को पढ़ने पे बाध्य करूंगा, ना मैं आपको बहुत उनको जानता हूं कि कौन छात्र पढ़ रहा है कौन नहीं पढ़ रहा है। मेरा काम है, मैं ये मान के चल रहा हूं 10 बच्चे, 15 बच्चे, 20 बच्चे भी अगर जो उसको उससे फायदा ले पा रहे हैं तो मैं उनके लिए क्लासेस दे रहा हूं। तो कहीं ना कहीं इन क्लासेस को मैं बना के मैं अपलोड कर दूंगा इस चैनल पे। अपलोड करने के बाद देखना न देखना, पसंद आए ना आए, वो आप पे डिपेंड करता है। वो कंपलसरी नहीं है कि आप वही चीज़ें उसको आप ज़बरदस्ती देखो, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया सिर्फ और सिर्फ सिलेबस के अकॉर्डिंग मैं आपको इसके फैक्ट तैयार करवा दूंगा vpdo वीडियो के, ठीक है। अब रहा बात आर ओ ए आर ओ के एग्जाम की। आप कई बच्चे सोच रहे होंगे सर ने ये बीच में क्यों छोड़ दिया, छोड़ा नहीं है बच्चों, इसकी क्लासेस भी आपको आएंगी। आपको सैटरडे संडे भले मुझे दो क्लासेस देनी पड़े, इसकी भी क्लासेस आएंगी, क्योंकि इसके विज्ञापन का पता नहीं है अभी, यानी इसका विज्ञापन जैसे ही आ जाएगा तो एक्टिव हो जाऊंगा मैं भी, आप भी। होता क्या है ना, जब तक विज्ञापन दिखता नहीं है उस समय तब तक आदमी परेशान ही रहता है, चाहे आप हो मैं हो। एक शिक्षक होने के नाते जब मुझे पता है कि इसका विज्ञापन अब 18 जून तो डेट दी है, अब ये आपका कौन सा महीना चल रहा, अप्रैल चल रहा, मई जून, दो महीने से कम समय बचा और विज्ञापन का पता नहीं कब विज्ञापन आएगा, कब वो एडमिट कार्ड जारी होंगे, इसका पता नहीं, तो फिर एक जोश जो होता है ना वो कम हो जाता है। क्यों ना अब ऐसा हो, मैं तो ये चाह ही ना हूँ जब विज्ञापन इसका आया ही नहीं है, अब लेट ही आए, एक डेढ़ महीने दो महीने लेट आए, ताकि vpdo के एग्जाम की जो तैयारी कर रहे हैं उनका एग्जाम जो है क्रैक हो जाए या उनकी तैयारी हो जाए। और हालांकि vpdo वीडियो exam की तैयारी करने से आपको एक चीज ये फायदा होगा कि आपको आर ओ ए आर ओ के भी तैयारी हो जाएगी प्रीलिम्स लेवल की, प्रारंभिक परीक्षा की, ठीक है। अब देखते हैं जब इसका विज्ञापन आएगा तो हम लोग इस पे एक्टिव हो जाएंगे, आप टेंशन मत लेना। लेकिन जितना, क्योंकि सत्तर अस्सी दिन बचे हैं, अगर पता लगा मैं यहाँ आर ओ आर ओ पढ़ा रहा हूँ और वहाँ आर ओ आर ओ का विज्ञापन पहुंचा ही नहीं, हो सकता है अठारह जून की जगह उसको थोड़ा सा डिले कर दिया जाए। जब तक वो कार्मिक विभाग का जियो जारी नहीं होगा, जो दिव्यांगजनों के चिन्हीकरण वाला है, उसमें हर विभागों से डेटा कलेक्ट करके उस पर काम चल रहा है, जब तक वो जारी नहीं होगा तब तक विज्ञापन आएगा नहीं। विज्ञापन नहीं आएगा, पता लगा vpdo का एग्जाम हो गया और हम ना इधर के रहे ना हम उधर के रहे। क्यों ना एटलीस्ट एक एग्जाम की डेट हमारे सामने आई, हम उसकी तैयारी करें। तो देखो फुल टू प्लानिंग क्या है, कंप्लीट प्लानिंग क्या होगी वो मैं आपको बताता हूं, ठीक है। इस तरीके से अगर आप चलोगे ना, और ध्यान रखना ये फ्री ऑफ कॉस्ट है जो आपका ये चल रहा है, ये मत सोच देना आप लोग कि कहीं कई लोगों के दिमाग में ना नए बच्चे आते हैं उनको लगता है कि नहीं सर ने भी अपना कोर्स चला दिया, ये चला दिया, वो चला दिया। ऐसा कभी नहीं होगा बच्चों, ये नामुमकिन है, ये इम्पॉसिबल है। वो इसलिए इम्पॉसिबल है, मैंने आज से दो ढाई साल पहले लगभग, ठीक है, जुलाई 2020 में एक थॉट के साथ आप लोगों को पढ़ाना है, मतलब आप लोगों को क्या, मतलब उनको पढ़ाना है जिसको जरूरत है। अब मैं, मुझे तो ये पता नहीं चलेगा ना किस किस को जरूरत है। अब कारवां बढ़ता गया बढ़ता गया, एक लाख सत्तर हजार से अधिक बच्चे अगर जुड़ गए हैं तो किसी न किसी वजह से जुड़े होंगे, अनावश्यक तो जुड़े नहीं होंगे। और पेपर में भी देखते होंगे आप, लगभग चीज़ें कवर होती हैं। हालांकि मैं ऐसा प्रचार वगैरह तो करता नहीं हूँ कि ये मैंने कराया था, ये मैंने कराया था, ये क्वेश्चन कराया था, ये आया हुआ है, ऐसा मुझसे नहीं हो पाता, क्योंकि मैं इतनी चीज़ें पढ़ाता हूँ मुझे ध्यान ही नहीं रहता मैंने कहाँ कहाँ से चीज़ें पढ़ा रखी हैं। वो तो बच्चे खुद भेजते हैं कि सर ये क्लासेस में यहाँ से ये आया था, वो आया था। ठीक है, किसी का तो भला होना चाहिए ना। तो देखिए, जब मैंने ये इंटेंशन, मेरा जो था, मेरा इरादा जो था इस चीज़ को शुरू करने का, वो ये था कहीं ना कहीं ऐसे बच्चों को मदद मिले जिसको एक गाइडेंस नहीं मिल पाती, जिसको प्रॉपर तरीके से चीज़ें समझ नहीं आ पाती। लेकिन आज के दिन एटलीस्ट दो ढाई साल की मेहनत से आप लोगों को कम से कम एक चीज़ पता तो चल गया कि कैसी कैसी चीज़ें एग्जाम में आती हैं, कैसी चीज़ें आपके नोट्स में बनी हैं, किस तरीके से आपको पढ़ना है। ये भी बहुत बड़ी क्या होती है, उपलब्धि होती है। रहा पेड कोर्स चलाने की बात, जो चलाते हैं उसमें कोई बुराई नहीं है, पहली बात समझना, क्योंकि हर किसी का अपना एक रोजगार है, भगवान ने मुझे दिया है, मैं ऑलरेडी एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय हूँ, तो मुझे इस चीज़ की ज़रूरत नहीं कि मैं आपसे पेड कोर्स लूँ, ठीक है। तो आप ये मान के चलिए आपको जो क्लासेस मिल रही हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट हमेशा रहेंगी यहाँ पे यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर। क्यों? क्योंकि मुझे जो सम्मान मिला, मुझे जो इज्जत मिली, वो आप लोगों की वजह से मिली, क्योंकि आप लोग मुझसे जुड़े और आप लोग मुझसे इसी भरोसे के साथ जुड़े कि सर ईमानदारी से काम करते हैं, सर पढ़ाते भी हैं, सर मोटिवेट भी करते हैं, गाइड भी करते हैं, और ऐसा मतलब कोई चार्ज वगैरह है नहीं, तो हमें पढ़ना चाहिए या हमें जो टॉपिक नहीं आता वो हम कवर करें। अब उसी सम्मान, उसी इज्जत जो आप लोगों ने मुझे दी और जिस इंसान को आपने ये बनाया कि कोई Yogesh Pandey study with Yogesh बना, वही अगर खुद को बेच के, यानी चाहूं तो एक बैच चलाने के हजारों लाखों रुपए कमाए जा सकते हैं, इजीली आप समझ सकते हैं, ठीक है। क्यों इतने बच्चे जो है, हजार बच्चे भी अगर कोर्स से जुड़ जाएँ, हज़ार रुपये भी लेंगे तो एक ही बैच से सोचो कितने मिल जाएंगे। तो ये कभी इंटेंशन नहीं है। क्यों? क्योंकि जिस चीज़ को आपने मुझे दिया है, जो आपने मुझे बनाया है, उसी चीज़ को अगर मैं बेच के अपना ही नाम खो दूं, फिर क्या फायदा है ऐसे बताओ, ऐसे कमाने का। हाँ, जो चलाते हैं उनका चलाना जायज़ है, क्योंकि हर किसी को एक अपना घर चलाना होता है, जिसका रोजगार नहीं है उसके लिए बहुत बेहतर ऑप्शन है, और जिसकी पहुंच उस रोजगार जो ऐसे पेट चलाते हैं उनको फी पेड करने की नहीं है, उसके लिए मैं हूं ना। तो कहीं ना कहीं देखिए दोनों चीज़ें चलती है, धरती है ये मतलब पृथ्वी है, यहाँ पे संसार है, ये दोनों चीज़ें पैरेलल चलती है। जिसके पास साधन नहीं है, संसाधन नहीं है, उसके लिए मैं हूँ, और जिसके पास साधन संसाधन है उसको दूसरे का रोजगार भी चलाना है, ये भी तो देखना है ना। तो मेन चीज़ ये देखिए, ये हमेशा फ्री रहेंगे। अब पूरा फुल पैटर्न समझना, डेली होमवर्क, डेली होमवर्क आपको ये करना ही करना पड़ेगा बच्चों, ये कंपलसरी है और मेरे लिए एक मजबूरी है कि मैं आपको डेली ये बताऊं कि आप ये टॉपिक यहां से कवर करो, ठीक है। दूसरा, डेली vpdo वीडियो का जो एग्जाम है उसका रिवीजन फैक्टर, ठीक है, उसमें रिवीजन फैक्टर चलेगा और ये लगभग 70-80 क्लासेस जितनी भी आएंगी, ठीक है। तो इससे क्या होगा, एक बहुत अच्छी रीच आपकी पहुंच जाएगी, क्योंकि आपका बेसिक ऑलरेडी क्या है, तैयार है, बेसिक तैयार है, फिर आपको बहुत ज्यादा समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ेगा। इस रिवीजन के अलावा कभी-कभी बीच में करंट अफेयर आएगा, वो सेपरेट आएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें मैं उत्तराखंड भी इंक्लूड कर दूंगा, इसमें मैं जीएस भी इंक्लूड कर दूंगा और मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, यहाँ क्या पढ़ना है रिवीजन वाले में, और इसमें मैं हिंदी भी इंक्लूड कर दूंगा और इसमें मैं कंप्यूटर भी इंक्लूड कर दूंगा। बट इसमें रीजनिंग और रीजनिंग भी, रीजनिंग वगैरह नहीं हो पाएगी इसमें, ठीक है। ये तीन चीजें इसमें जो अलग से सेपरेट क्लासेज आएंगी वो का, आपका करंट अफेयर और रीजनिंग से संबंधित आ जाएगी। ये वाली क्लासेस ये भी क्या होंगे अपने आप में, ये तो करंट अफेयर तो करंट अफेयर है, रीजनिंग भी चलो कुछ क्वेश्चन में फैक्टर करा दूंगा। तो कहीं ना कहीं 70-80 डेज अगर आप इस तरीके से सिलेबस के अकॉर्डिंग रिवीजन कर पाने में सक्षम होते हैं तो आप एक बहुत बेहतर लेवल पे पहुंच सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपका बेसिक तैयार है। जब बेसिक तैयार है फिर तो ऐसे कोई समस्या होती नहीं। न्यू कमर कोई होता, नया स्टूडेंट कोई होता जिसको अब शुरू करना होता, उसके लिए तो बिल्कुल नहीं चल पाता, क्योंकि उसको अब शुरू करना है, वो कैसे इस चीज़ को कवर करेगा। तो एटलीस्ट आपको ये रखना होगा भरोसा खुद पे कि हाँ हम कर सकते हैं। आपका पटवारी खराब हुआ कोई बात नहीं, आपका vpdo जो आपका पीछे एग्जाम हुआ फॉरेस्ट गार्ड हुआ कोई बात नहीं, आपका पुलिस कांस्टेबल का खराब हुआ कोई बात नहीं, आपका कनिष्ठ सहायक खराब हुआ कोई बात नहीं, एक मौका फिर है, फिर उठ खड़े होना चाहिए। जहां कमी है, जहां पे जो पॉइंट कमजोर रहा उसको आप लोग को तैयार करना होगा, ठीक है। इसके अलावा जिस चीज की मैं सबसे ज्यादा उम्मीद आप लोगों से करता हूं, आप कमेंट सेक्शन में मुझे एक चीज आज बता देना, क्या आप vpdo वीडियो के लिए टेस्ट सीरीज चाहते हैं?
ईमानदारी से बताना, ठीक है। दूसरी बात, वो टेस्ट सीरीज फ्री नहीं हो सकती, इम्पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि मुझे एक क्लास पढ़ाने में लगते हैं लगभग कितना, या मतलब टॉपिक प्रिपेयर करना और अपना इस पे वीडियो वगैरह का काम है, एक घंटे का काम है, एक डेढ़ घंटे में काम निपट जाता है। लेकिन टेस्ट सीरीज के लिए मेरे पे समय नहीं है। उसमें कितना लगता होगा बताओ? 100 नंबर के क्वेश्चन ढूंढने हैं और क्वेश्चन ऐसे ढूंढने हैं जो आपके एग्जाम के इर्द गिर्द हो। ऐसा थोड़ी ना कि कोई भी पकड़ के आपके सर में थोप दिया, ऐसा नहीं। टेस्ट सीरीज जो मैंने पहले कराई थी, आपने देखा होगा पटवारी वगैरह जो बच्चे जुड़े हुए थे वहां, उन्होंने पेपर का स्तर देखा होगा, एक कॉन्फिडेंस बूस्टअप कराता था। कई क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट भी हुए। तो वो कॉन्फिडेंस बच्चे का बूस्टअप कराना है, उसको उठाना है, उसको हिम्मत देनी है कि तू टेस्ट पेपर में स्कोर कर रहा है। ऐसा नहीं कि उसको डाउन कर दो, टफ से टफ दे दो, उसको गिराते जाओ, उसका कॉन्फिडेंस जो है वो भी खत्म कर दो, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। अगर आप चाहते हैं कि आप टेस्ट पेपर, ये सिर्फ और सिर्फ आपकी सहमति पे होगा, ठीक है। आप कह दीजिए नहीं सर टेस्ट सीरीज नहीं, आप पढ़ा दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। अगर आप चाहते हैं vpdo वीडियो के लिए आप टेस्ट पेपर करें, टेस्ट सीरीज करें, तो मैं आपको बता दे रहा हूं, क्योंकि मैं तो करूंगा नहीं, मैं सिर्फ और सिर्फ ना मैं अपने नाम से टेस्ट दूंगा, आपको ध्यान रखना, ठीक है। मैं सिर्फ और सिर्फ टेस्ट के क्वेश्चन सेलेक्ट कर सकता हूं और उसके विकल्प बता सकता हूं कि क्या-क्या डालने हैं और किस तरीके के क्वेश्चन रखना है। पेपर आप देखोगे आपको पता चल जाएगा कि सर नहीं बनाए, लेकिन सर बनाएंगे नहीं। आप सर सिर्फ आपको क्या करेंगे, जो बनाएगा, क्योंकि ये जो बनाने का काम करेगा ये मेरा खुद का भाई करेगा, खुद का सगा भाई, ठीक है, कोई बाहर का नहीं, और उनकी कोई जॉब नहीं है, वो बेरोजगार हैं, सिंपल सी बात है, ठीक है। अगर वो बेरोजगार हैं, वो पेपर करा रहे हैं, 4-5 घंटे आप मिनिमम मान के चलिए, चलिए एक दिन 100 नंबर का पेपर टाइप करके दिखाइए, एक दिन 100 नंबर का पेपर टाइप करके दिखाना और उसमें उस लेवल के क्वेश्चन रखना जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, जिस तरीके के। ऐसा नहीं कि 100 नंबर का अच्छा ठीक है 10 तो विलोम शब्द डाल दिए, इसका विलोम क्या होगा, इसका पर्यायवाची क्या होगा, उल्टे सुलटे क्वेश्चन डाल दिए, फिर कहा कि सर आधे घंटे में हो गया, ऐसा नहीं। दिमाग लगा के अपने मस्तिष्क को घुमा के वहां करंट अफेयर भी इंक्लूड करनी है, वहां रीजनिंग इंक्लूड करनी है, वहां विकल्प भी सोच समझ के चयनित करने हैं, वहां जीएस के क्वेश्चन रखने हैं, वहां आपके कंप्यूटर के क्वेश्चन रखने हैं, वहां करंट अफेयर के क्वेश्चन रखने हैं, वहां हिंदी रखनी है, वहां उत्तराखंड रखनी है, और पेपर बैलेंस नजरिए से बनाना है। जितना टाइप करने में समय लगता है उसका 10 गुना ज्यादा उसको सोचने में लगता है कि किस किस तरीके के विकल्प दिए जाएं। तब लगना चाहिए कि एक एग्जामिनेशन हॉल पे बैठ के हम पेपर दे रहे हैं और हमारा स्कोर ऐसा होना चाहिए जो बैलेंस पेपर के आधार पे हो, यानी हम बहुत हाई भी स्कोर ना कर पाए, हम बहुत लो भी ना रहें, जैसा एग्जाम में पैटर्न आता है उस तरीके का पेपर। और इस काम में अत्यधिक मेहनत, आपसे मैं कह रहा हूं, आपको भले ही लगता होगा कि सर ऐसा बोल रहे हैं, ये बोल रहे हैं, आप एक पेपर टाइप करके एग्जाम के अकॉर्डिंग बना के दिखा देना, आपको पता चल जाएगा कि कितना उसमें समय लगता है, ठीक है।
अगर आप लोगों की मंजूरी होगी, आप कहेंगे, मैं सिर्फ अभी आपको प्लान बनाता हूँ, ठीक है। टेस्ट थ्री शुरू होगी तो मंडे से होगी, सोमवार से, ठीक है। और हफ्ते में दो या तीन पेपर, ज़्यादा नहीं, डेली तो पॉसिबल नहीं, कैसे करेगा डेली आदमी कोई उतना सौ नंबर के क्वेश्चन, ठीक है। तो मैंने जो सोचा है लगभग 25 पेपर 100 मार्क्स के, 25 पेपर 100 मार्क्स के आपको मिल जाएंगे। कितने मार्क्स के? 100 मार्क्स के। ये करने पे ये काम, और सिलेबस के अकॉर्डिंग, जो सिलेबस में टॉपिक दिए हैं उसके अकॉर्डिंग, और किसका syllabus, uksssc। ये सिर्फ आपके लिए नहीं, ये ग्रुप सी के जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं, सिर्फ vpdo vdo नहीं, जो आगे आने वाले समय में भी तैयारी करना चाहते हैं, जो प्रैक्टिस करना चाहते हैं, क्योंकि पोस्ट तो आते रहती हैं, कभी vpdo vdo आएगा, फिर कुछ आएगा, फिर कुछ, वो ग्रुप सी का अब तो अधीनस्थ के पास चला गया, अब तो पेपर होते रहेंगे, वो जो अपना पुराना पैटर्न उस पर चलता रहेगा, ठीक है। तो इस पर कोई भी बच्चे स्पेशली vpdo vdo के लिए 25 पेपर, और ये सिर्फ और सिर्फ कब तक रहेंगे, vpdo vdo तक, ठीक है। उससे आगे नहीं आएगा पेपर फिलहाल, जब तक नया विज्ञापन नई चीज नहीं आती है तब तक नहीं आएगा। vpdo vdo तक 25 पेपर अगर आप लोग करना चाहते हैं, प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो आप मुझे बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। जब आपके मैं कमेंट पढ़ूंगा, आज पूरा उसको देखूंगा कि आप लोगों ने मंजूरी दी है, आप लोग कहते हैं कि हाँ सर हमें एक न्यूनतम फी, न्यूनतम फी कितनी होगी, मात्र हंड्रेड रुपीज, ठीक है। क्योंकि जो आदमी ये पेपर बनाएगा, जो इसको ढूंढेगा, क्वेश्चन तो मैं बता दूंगा किस किस तरीके के डालने हैं, क्या डालने हैं, मैं मुंह पे रख दूंगा, लेकिन विकल्प का चयन उसके बाद मुझे क्रॉस चेक, मुझे सिर्फ और सिर्फ क्रॉस चेक करना है। बाकी ये पेपर आपको देंगे, जो मैं बता रहा हूं कि अपने मेरे भाई हैं वही आपको पेपर देंगे, वही आंसर की अपलोड करेंगे, वहीं से आपको सारी चीज गाइडेंस मिलेगी। आपको जहां जो चीज समझ में नहीं आती है वो मैं बता दूंगा। हाँ इतना जरूर है, जो पेपर होगा वो studywithyogesh सर का ही होगा, लेकिन studywithyogesh ना उसको टाइप करेगा ना उसकी ओर झांकेगा, सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन बता देगा। वो मेरा आधे घंटे में रफली हो जाएगा कि हाँ ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन डालने हैं, ये विकल्प रखने हैं, इस तरीके से समझा दिया जाएगा, ठीक है। इसके आगे सुनना आप लोग। तो मात्र कितने हंड्रेड रुपीज में आपको ये सर जो है पेपर दे देंगे। अगर आपकी मंजूरी होगी तो आप बता देना, इसमें मेरा कोई भी रोल नहीं, मेरा सिर्फ और सिर्फ पेपर देखना, गाइड करना, कैसा पेपर बनाना, क्योंकि बच्चों क्योंकि समय नहीं हो पाता, आप खुद समझिए साढ़े नौ बजे से छः बजे तक का ऑफिस है, उसके बाद ये काम करना है, ये काम, ठीक है, अपना खाना पीना नहाना धोना सब चीज़ है, एक्सरसाइज वगैरह हर चीज़ होती है, कहाँ समय बचेगा। आप करके दिखाइए एक दिन, आप जॉब में लगने के बाद एक दिन एक वीडियो बना के दिखा देना, और रेगुलर बना के दिखाना, पिछले ढाई तीन साल से बना रहा हूं, तो मुझे इतना समय नहीं हो पाएगा। और ये कंपल्सरी नहीं है, अभी भी कह रहा हूं, ये सिर्फ और सिर्फ छात्रों की सहमति पे डिपेंड करेगा। आप चाहते हैं आप कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं तुरंत आपको इसकी प्लानिंग बता दूंगा, ठीक है। और ध्यान रखना, जो ये क्योंकि ये दूसरे सर कराएंगे ये पेपर वगैरह, मैं सिर्फ गाइड करूंगा, मैं क्वेश्चन देखूंगा और जो मैं बताऊंगा कि ये क्वेश्चन डालना, इस टॉपिक से ये क्वेश्चन उठाना है, ऐसा ये बताऊंगा, बाकी मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं है। मैं आपको पेपर, हाँ इतने इतना कह सकता हूँ कि इतने पेपर आपको मिलेंगे, इतने पेपर आपके कराए जाएंगे डेली। आपको मतलब डेली नहीं मिलेगा तो हफ्ते में दो क्लासेस, तीन, कभी तीन हफ्ते में तीन पेपर, कभी हफ्ते में दो पेपर, कभी हफ्ते में एक ही पेपर, कभी हफ्ते में चार पेपर, कुछ भी हो सकता है, लेकिन उसका एक शेड्यूल आपको बता दिया जाएगा कि आप किस तरीके से करना। मिनिमम फी आपकी यही रहेगी और ये फी इतनी ही है। अब बताओ, एक पेपर 25 पेपर की अगर हंड्रेड रुपी कोई अगर फीस ले रहा है तो एक पेपर की कितनी, चार रुपए। कितना होता है चार रुपये, सोचो हंड्रेड रुपये का एक रिचार्ज करोगे तो दो दिन चलता है, तीन दिन चलता है, ठीक है, आप खुद ही जानते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि पच्चीस पेपर में अगर पच्चीस सौ क्वेश्चन को इंक्लूड कर रहा है, पच्चीस सौ क्वेश्चनों पे दिमाग लगा रहा, पच्चीस सौ क्वेश्चनों के विकल्प अगर वो ढूंढ रहा है, टाइप कर रहा है, देख रहा, काम कर रहा, तो मुझे नहीं लगता कि अगर वो बेरोजगार हैं तो आपको उनकी भी थोड़ी सी क्या कर देनी चाहिए, उनकी मेहनत को थोड़ा सा सपोर्ट कर देना चाहिए। इसके अलावा कुछ भी नहीं है। हाँ, अगर मैं, मैं मतलब खुद ही मान के चल रहा हूँ, क्योंकि मैं अगर इतना समय होता मैं ये कर पाता, तो इसकी भी आपको फी नहीं पड़ती बच्चों किसी भी केस में, ठीक है। वो आप लोग खुद ही जानते हैं, आज तक का इतना ढाई तीन साल हो गया, अब क्या फर्क पड़ेगा। तब जाके आप ये जब करेंगे, इसकी जब आपको आदत हो जाएगी तो आपका कॉन्फिडेंस कितना बूस्टअप हो जाएगा। सोचिए, ये आप पूरा सिलेबस तैयार करोगे, ये वो, अगर आपको यहाँ से ये टेस्ट सीरीज का काम करना होगा, पच्चीस पेपर का मैंने बता दिया, मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। जैसे ही आप लोग कमेंट सेक्शन में बताओगे, सभी छात्र, ऐसा नहीं कि एक छात्र दो छात्र, जितने छात्र हैं सब बताना कि करना है या नहीं करना, तब जाके मैं आपको एक आध दिन में आपको क्या कर दूंगा इस चीज का, कैसे इसको करना है, क्या करना है, क्योंकि मैं नहीं कराऊंगा, मेरे चैनल पे नहीं होगा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल जो studywithyogesh नाम से, उस पर नहीं होगा, मैं बताऊंगा किस पे होगा, ठीक है। और ऐसा नहीं कि ठगों से भी सावधान रहना, ध्यान रखना, पता लगा मेरे नाम का यूज करके किसी और ने आपको ठग बना दिया। जब तक मुझसे क्रॉस चेक नहीं करोगे, मुझसे वेरीफाई नहीं करोगे, किसी को फी मत देना, ठीक है, बिल्कुल मत देना। कहीं ना कहीं ठगों से भी सावधान रहना, साइबर क्राइम बहुत तगड़ा चलता है, इसीलिए अपने सर से जरूर पूछ लेना, सर कौन सा वैलिड है कौन सा इनवैलिड है, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना होगा। बाकी ये सिर्फ आपकी सहमति पे डिपेंड करता है, ये मेरे, मेरे इसमें कोई भी रोल नहीं है। मैंने आपको बता दिया कि आपको एक माध्यम, क्योंकि ये जो काम करेगा ये फ्री में नहीं करेगा, कोई नहीं करेगा, दुनिया का कोई शख्स नहीं करेगा ये वाला काम, ठीक है। पूरी वर्ल्ड में कहीं घूम जाओ, ये सबसे टफेस्ट वर्क है ड्यूरिंग मतलब टीचिंग, यानी पढ़ाने के दौरान, बच्चों को तैयारी कराने के दौरान सबसे टफ काम होता है ये, क्योंकि टॉपिक क्या है, इजीली खुद आ, समझना है, एक डेढ़ घंटे में काम बन जाता है, लेकिन इसका सोचो कितना टफ काम है ये वाला है, ये बहुत हार्ड वर्क होता है बच्चों, इसमें आदमी के हाथ पैर सूख जाते हैं, क्योंकि इतना टाइप करना होता है, कंप्यूटर के आगे बैठना होता है, वही लगे रहेगा, टक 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 लगे रहेगा, उसके बाद वो पेपर छांटेगा, दिमाग लगाएगा। वो तो चलो हम लोग क्या करते हैं कि एक दूसरे की हेल्प करके चीज़ें आप लोगों के लिए बैलेंस बना देंगे, ठीक है। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं आपको कल फिर एक आध दिन में, संभवतः कल ही आपको ये सारी डिटेल बता दूंगा, इसमें कैसे जुड़ना है, क्या जुड़ना है, और व्हाट्सएप नंबर भी दे दूंगा कहाँ आपको इस चीज़ के लिए कांटेक्ट करना है। बट बिना फी के ये पेपर नहीं मिल पाएंगे आपको, इसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। आप लोग चाहेंगे तो बता देना, क्योंकि मैं अगर अपने स्तर से कराने वाला होता, मेरा ही अगर ये काम होता तब तो मिल भी जाता, लेकिन मैं तो संभव ही नहीं है, तीन से चार घंटे बर्बाद होते हैं एक पेपर करने में, ठीक है। तो आप मुझे बता दीजिएगा। बाकी आपकी क्लासेज जो होंगी वो फ्राइडे से शुरू होंगी, vpdo वीडियो की कब से शुरू होंगी? फ्राइडे से, ठीक है। vpdo वीडियो फ्राइडे से हम लोग शुरू करेंगे, नॉन स्टॉप इसको भगाएंगे, इसमें डबल स्पीड में चलेंगे और आर ओ आर ओ के सिलेबस के अकॉर्डिंग भी हम जिसमें चीज़ें कवर करेंगे, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले सेशन पे, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.